राजधानी दिल्ली में अगर आप रहते हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि राजधानी दिल्ली एक बार फिर से गैस का चेंबर बनती हुई दिखाई दे रही है। राजधानी दिल्ली में हर तरफ आपको धुंध ही धुंध नजर आ रही है और आप कहेंगे कि सर्दी का मौसम आ गया है तो धुंध तो नजर आएगी ही, लेकिन यहाँ आप गलत हो सकते हैं, क्योंकि राजधानी दिल्ली में जो धुंध दिखाई दे रही है वो बल्कि सर्दी की मतलब कि धुंध नहीं है, बल्कि ये जो है Pollution का धुंध है। और राजधानी दिल्ली में अब सर्दियां शुरू होने ही वाली हैं, इसका एहसास भी अब होने लगा है। और इसी बीच राजधानी दिल्ली में जो है Pollution अपने चरम पर पहुंच गया है। पिछले दो से तीन दिनों में जो है राजधानी दिल्ली में जिस प्रकार का Pollution देखने को मिल रहा है उसने लोगों के होश उड़ा दिए हैं, क्योंकि इस बार जो प्रदूषण का स्तर है, इस बार जो लेवल है वो पिछले बार से भी ज्यादा हो रहा है। ए क्यू आई लेवल यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो लगातार चरम पर पहुंच रहा है। कल भी एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो तीन सौ से ऊपर था और आज भी जो है, आज आपको मैं बताऊं कि शनिवार का दिन है और आज भी एयर क्वालिटी इंडेक्स बेहद खराब श्रेणी में, गंभीर श्रेणी में है, पांच सौ चार जो है ये पहुंच चुका है। अब देखिए, इन तमाम मुद्दों पर हर साल हम लोग बातचीत करते हैं जब भी सर्दियां आती हैं दिल्ली में कि Pollution जो दिल्ली में है उसका मेन कारण क्या है। थोड़ा फ्लैशबैक में आपको लेकर चलते हैं कि जब पंजाब में आपको कांग्रेस की सरकार थी तो दिल्ली में जो अरविंद Kejriwal सरकार है वो ये लगातार कहती थी कि पंजाब में पराली जलाए जाने के कारण वहां का हवा जो है, वहां की जो धुंध है और वहां पराली जलाए जाने के कारण जो धुआं है वो दिल्ली का रास्ता उसे पता चल जाता है, वो दिल्ली पहुंच जाती है और यहां पर Pollution होता है। लेकिन अब जब आपको पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार है, भगवंत मान जो वहां के सीएम है, अब देखिए आम आदमी पार्टी की जो है वो भाषा बदल गई है और अब वो पंजाब से शिफ्ट होकर हरियाणा पर आ गए हैं। इसमें वो आपको उदाहरण दे रहे हैं कि पंजाब की जो दूरी है दिल्ली से वो पाँच सौ किलोमीटर है और हरियाणा की एक सौ उनतीस किलोमीटर है। हरियाणा बगल में राज्य है और इसी कारण से पलाई जा, प-, पराली जलाए जाने के कारण यहाँ पर जो है आपको वो दिल्ली में इस तरह का Pollution देखने को मिल रहा है। यानी कि हर बात पे राजनीति करना जो है यहाँ पर आम आदमी पार्टी के लिए जरूरी हो जाता है। और इसके साथ ही केंद्र पर इसका ठीकरा फोड़ देना कि केंद्र ने कुछ नहीं किया, हम लोगों ने तो स्मॉग टावर, टावर लगाए हैं, ग्रीनरी बढ़ाई है, तमाम तरह की चीजें। और आप देखेंगे आम आदमी पार्टी के जो नेतागण हैं वो लगातार तीन दिन चार दिन से जैसे ही Pollution हफ्ते दिन से दिल्ली में बढ़ा है तो लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, ऐसे ऐसे प्रेस कॉन्फ्रेंस और ऐसे ऐसे तथ्य उसमें दिए जा रहे हैं, यानी कि अपनी नाकामी को छुपाने के लिए आप किसी भी हद तक जाएंगे, ये आम आदमी पार्टी फिलहाल जो है वो कहना चाह रही है। दिल्ली में Pollution है, इसके पीछे अब डीजल की गाड़ियां हैं, तमाम तरह की चीजें हैं, लेकिन सवाल यहां पर यह है कि आखिर दिल्ली की अरविंद Kejriwal सरकार, जिनका जिम्मा दिल्ली को साफ सुथरा बनाए रखने, और साफ सुथरे से मुझे याद आया कि दिल्ली में अब एमसीडी में भी जो है आपको अरविंद Kejriwal की सरकार है, यानी कि आम आदमी पार्टी, इससे पहले बीजेपी थी। यानी कि आप ध्यान दें कि पिछले जितनी भी सरकारें रहे, चाहे बीजेपी की रही चाहे आम आदमी पार्टी, किसी ने भी दिल्ली के लिए जो है वो कहें कि जो ये मौसम शुरू होता है आपको नवंबर से लेकर दिसंबर तक या आज फरवरी मार्च तक, जिस समय की सर्दियां रहती हैं, तो कुछ भी नहीं किया जाता है। और यही हो रहा है दिल्ली में। आपको एयर क्वालिटी इंडेक्स बेहद खराब श्रेणी में है और इसी बीच जो है आपको एनजीटी ने भी बात कही है कि जो इस प्रकार का प्रदूषण है वो बहुत ही खराब है और इससे आंखों में जलन और खासकर अगर आप दिल के मरीज हैं, आपके हार्ट में अगर प्रॉब्लम है, सांस लेने में अस्थमा के जो मरीज हैं, उनके लिए ये बेहद खराब सिचुएशन है। आप घरों से निकलें, बेहद जरूरी काम है तभी निकले, वरना ना निकलें, क्योंकि अभी जो दिल्ली का Pollution है, आप देखेंगे दिल्ली में कि अभी धूप भी जो है बहुत कम निकल रही है, क्योंकि धूप निकल रही है तो वो पहुंच ही नहीं पा रही है धरती तक, क्योंकि इतनी ज्यादा Pollution और धुंध दिखाई दे रही है। आपको मैं बताऊं कि अगर आप नोएडा की तरफ से आते हैं या फिर आप वैशाली की तरफ से आते हैं तो यमुना बैंक पर अगर आप देखेंगे तो आज सुबह ग्यारह बजे के करीब मैं आपको बताऊं कि ऐसा माहौल वहां पर था कि चारों तरफ धुंध, यानी सर्दियों में जैसे जो कोहरा रहता है उसी तरह का माहौल अभी था और उसको देखकर आप डर जाएंगे। लेकिन आम आदमी पार्टी अब देखिए दिल्ली Pollution में जो है अभी झेल रही है, Pollution से ग्रसित है, लेकिन अरविंद Kejriwal को चुनाव की पड़ी है, क्योंकि पांच राज्यों में चुनाव है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम और राजस्थान। तो यहां जो है आम आदमी पार्टी अपना राजनीतिक जो है वो प्रसार बढ़ाने के लिए लगातार चुनाव पार्टी में लगे हुए हैं और यहां छोड़ दिया है सारे नेताओं को, आपको सारे प्रवक्ताओं को कि यहां पर जो है आप डिफेंड कीजिए। रोज मीडिया को बुलाएंगे, रोज बताएंगे कि ये हो रहा है वो हो रहा है, लेकिन हुआ क्या कुछ है वो नहीं बताएंगे। ये लोग पहले बोलते थे कि हम पंजाब में हमारी सरकार नहीं है, वहां पर हम ऐसा करेंगे, हमने पंजाब में, वे भी कह रहे हैं कि पंजाब में हमने ये किया वो किया। अब जो है दिल्ली में Pollution बढ़ रहा है तो ये अब हरियाणा सरकार यानी कि मनोहर लाल खट्टर सरकार पर जो है निशाना साधने लगे और बताने लगे हैं कि हरियाणा में देखिए तमाम तरह के वीडियोज की किस तरह से पराली जलाया जा रहा है, ये दिल्ली आ रहा है। यानी इसका समस्या का समाधान जो है वो आम आदमी पार्टी Kejriwal के पास नहीं है, ऐसा कहना अब गलत नहीं होगा, क्योंकि ये हम नहीं बल्कि लोग कह रहे हैं और लोगों का कहना है कि जो दिल्ली में Pollution है इसके बारे में किसी भी सरकार ने, चाहे पहले बीजेपी में हो चाहे आम आदमी पार्टी में हो, किसी ने कुछ नहीं किया है और ना ही कुछ करने की मंशा दिखाई देती है। प्रदूषण पर हम लोग कब सक्रिय होते हैं, आप गौर कीजिए, प्रदूषण पर हम लोग तभी सक्रिय होते हैं जब सर्दियों का मौसम शुरू होता है। इससे पहले तक चल रहा होता है, चलिए जी ठीक है चल रहा है, मतलब Pollution है कोई बात नहीं, फर्क नहीं पड़ता है, दिल्ली ऐसे भी। अब देखिए सबसे प्रदूषित शहरों में दिल्ली का नाम आता है और अभी टॉप पर है। तो अब आप सोचिए कि आम आदमी पार्टी जो है वो अब ये भी गिनाने लगी है कि यूपी में कितने शहर जो हैं वो टॉप में प्रदूषण पर हैं, तो आपको हरियाणा के कितने हैं, तो आपको बिहार के कितने हैं, तो मध्य प्रदेश के कितने हैं। अरे इससे किसी को क्या लेना देना है, आपको दिल्ली की जिम्मेदारी मिली है, आप दिल्ली की बात करिए, लेकिन आप दिल्ली की बात नहीं करेंगे क्योंकि आपके बस में चीजें हैं ही नहीं। अब आप कहते थे कि हम एमसीडी में आ जाएंगे तो हम कमाल कर देंगे, एमसीडी में भी आए तो अभी भी दिल्ली की कई सड़कों में जो है कूड़ा पड़ा रहता है। दिल्ली को वर्ल्ड क्लास सिटी की बनाने की बात करते हैं, लेकिन कैसे बनेगी वर्ल्ड क्लास सिटी? अगर आप दुनिया के शहरों पर ध्यान दें तो दुनिया के शहरों में जो है आप सफाई देखेंगे तो आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, इतनी साफ सुथरी सड़कें। और यहाँ के वहां के लोग भी जिम्मेदार होते हैं, ऐसा नहीं है कि लोग जिम्मेदार नहीं, लोग तो जिम्मेदार हैं, लेकिन सरकार की तरफ से जो कोशिश की जा रही है उसमें कहीं ना कहीं कमी है, इसीलिए दिल्ली का ये हाल है। प्रदूषण पर जो है वो राजधानी दिल्ली में कहीं कुछ नहीं हो रहा है, उसी तरह के हालात फिर से बने हुए हैं और अरविंद Kejriwal सरकार हाथ पे हाथ दे के बैठी हुई है। Kejriwal साहब जो है वो मध्य प्रदेश का भ्रमण कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ का भ्रमण कर रहे हैं। इससे पहले जब प्रदूषण था तो गुजरात में चुनाव था, बहुत सारी चीजें हैं। अब आप जनता के तौर पर ये सोचिए, समझिए, जानिए और हमें बताइए कि आखिर दिल्ली में क्या हो रहा है और दिल्ली में जो Pollution है इसको कब, कैसे और क्या Kejriwal सरकार दूर कर पाएगी या फिर केंद्र सरकार भी जो इस दिशा में कदम उठाती है उसे भी दम लगाने की आवश्यकता है। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताइएगा। देश दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए South Block Digital. नमस्कार।